नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में आप सब जानेंगे vat savitri vrat की कथा। vat savitri vrat ज्येष्ठ माह की अमावस्या और पूर्णिमा तिथि को रखा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं वट सावित्री का व्रत रखती हैं और विधि विधान से बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं। अब जाने वट सावित्री की पौराणिक कथा के बारे में। कथा इस प्रकार है। पौराणिक कथा के अनुसार मद्र देश में अश्वपति नाम के धर्मात्मा राजा का राज्य था। उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए राजा ने यज्ञ करवाया। यज्ञ करवाने के फलस्वरूप उन्हें एक कन्या की प्राप्ति हुई, जिसका नाम सावित्री रखा गया। जब सावित्री विवाह योग्य हुई तो उन्होंने सत्यवान को अपने पति के रूप में वरण किया। सत्यवान के पिता भी राजा थे, परंतु उनका राजपाट छिन गया था, जिसके कारण ये लोग बहुत ही दरिद्रता में जीवन व्यतीत कर रहे थे। सत्यवान के माता-पिता की आंखों की रोशनी चली गई थी। सत्यवान जंगल से लकड़ी काटकर लाते और उन्हें बेचकर जैसे-तैसे अपना गुजारा करते थे। जब सावित्री और सत्यवान के विवाह की बात चली, तब नारद मुनि ने सावित्री के पिता राजा अश्वपति को बताया कि सत्यवान अल्पायु है और विवाह के एक वर्ष पश्चात ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। सावित्री के पिता ने उन्हें समझाने की बहुत प्रयास किए, परंतु सावित्री यह सब जानने के बाद भी अपने निर्णय पर अडिग रही। अंततः सावित्री और सत्यवान का विवाह हो गया। इसके बाद सावित्री सास ससुर और पति की सेवा में लग गई। धीरे धीरे समय बीतता गया और वह दिन भी आ गया जो नारद मुनि ने सत्यवान की मृत्यु के लिए बताया था। उसी दिन सावित्री भी सत्यवान के साथ वन को गई। वन में सत्यवान लकड़ी काटने के लिए जैसे ही पेड़ पर चढ़ने लगा कि उसके सिर में असहनीय पीड़ा होने लगी। सत्यवान पीड़ा से व्याकुल होकर सावित्री की गोद में सिर रखकर लेट गया। कुछ ही समय में उनके समक्ष अनेकों दूत के साथ स्वयं यमराज आकर खड़े हुए। यमराज सत्यवान की आत्मा को लेकर दक्षिण दिशा की ओर चलने लगे। पतिव्रता सावित्री भी यह सब देख के उनके पीछे चलने लगी। आगे जाकर यमराज ने सावित्री से कहा, हे पतिव्रता नारी, जहाँ तक मनुष्य साथ दे सकता है तुमने अपने पति का साथ दे दिया, अब तुम लौट जाओ। इस पर सावित्री ने कहा, जहाँ तक मेरे पति जाएंगे वहाँ तक मुझे जाना चाहिए, यही सनातन सत्य है। यमराज सावित्री की वाणी सुनकर प्रसन्न हुए और उनसे तीन वर मांगने को कहा। सावित्री ने कहा, मेरे सास ससुर अंधे हैं, उन्हें नेत्र ज्योति दें। यमराज ने तथास्तु कहकर उन्हें लौट जाने को कहा और आगे बढ़ने लगे।
किंतु सावित्री यम के पीछे ही चलती रही। यमराज ने प्रसन्न होकर पुनः वर मांगने को कहा। सावित्री ने तब वर मांगा कि मेरे सास ससुर का खोया हुआ राज उन्हें वापस मिल जाए। इसके बाद सावित्री ने यमदेव से तीसरा वर मांगा कि मैं सत्यवान के सौ पुत्रों की मां बनना चाहती हूँ, कृपा कर आप मुझे यह वरदान दें। सावित्री की पति भक्ति से प्रसन्न हो यमदेव ने कहा, तथास्तु। इसके बाद सावित्री ने कहा कि मेरे पति के प्राण तो आप लेकर जा रहे हैं, तो आपके पुत्र प्राप्ति का वरदान कैसे पूर्ण होगा? तब यमदेव ने अंतिम वरदान को देते हुए सत्यवान की जीवात्मा को पास से मुक्त कर दिया। सावित्री पुनः उसी वट वृक्ष के नीचे लौटी तो उन्होंने पाया कि वट वृक्ष के नीचे पड़े सत्यवान के मृत शरीर में जीव का संचार हो रहा है। कुछ ही देर में सत्यवान उठकर बैठ गया। उधर सत्यवान के माता-पिता की आंखें भी ठीक हो गई और उनका खोया हुआ राज भी वापस मिल गया। जो महिलाएं वट सावित्री का व्रत रखती हैं और विधि विधान से पूजा करती हैं और वट सावित्री की कथा सुनती हैं, उनको अखंड सौभाग्य प्राप्त होता है, उनका सुहाग अचल रहता है।